dictation start. उपाध्यक्ष महोदय, आप सब जानते हैं कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा और राजभाषा दोनों है। राजभाषा वह है जिसमें किसी भी देश की सरकार का कामकाज चलता है। भारत में पिछले कई दशकों से अंग्रेज़ी ही राजभाषा रही है और सरकार के सारे कामकाज अंग्रेज़ी में ही चलाए जा रहे हैं। भारत की स्वतंत्रता के बाद नेताओं का यह विचार रहा कि भारत विदेशी भाषा अंग्रेज़ी को राजभाषा के रूप में हमेशा के लिए स्वीकार नहीं कर सकता। जब देश अपना हो गया तो उसकी राजभाषा भी अपनी होनी चाहिए। महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं का मत था कि भारत में हिंदी बहुमत से बोली और समझी जाती है, इसलिए हिंदी ही राजभाषा बन सकती है। भारत सरकार ने उन्नीस में राजभाषा अधिनियम बनाया। इसके अनुसार सरकार के सभी कामकाज अंग्रेज़ी के साथ साथ हिंदी में भी किए जाने लगे। सरकार के मंत्रालयों और कार्यालयों में इसका पालन होने लगा। अब देखेंगे बैंकों में हिंदी का प्रयोग कब से और क्यों कर होने लगा। बैंक का सबसे प्रमुख कार्य जनता की धनराशि को संभाल के रखना और आवश्यकता पर ऋण आदि देकर जनता की सेवा करना है। लेकिन आमतौर पर अमीर लोग ही बैंकों के हिस्सेदार थे और जब कभी उन्हें या उनकी जान पहचान वालों को उद्योग धंधों के लिए अधिक रकम की आवश्यकता पड़ती तो बैंकों से लाखों करोड़ों में ऋण ले लिया करते थे। सरकार ने अनुभव किया कि बैंकों में जमा धनराशि का सही उपयोग तभी हो सकता है जबकि वह धन चुने हुए कुछ व्यक्तियों के बीच न बांटा जाकर जनता के एक ऐसे क्षेत्र में वितरित किया जाए जो अमीर नहीं हैं, लेकिन जिनके पास छोटे मोटे धंधे हैं, छोटी सी ज़मीन है, पर उसे बढ़ाने के साधन नहीं हैं। जब तक बैंक हिस्सेदारों के अधीन रहेंगे, तब तक सरकार की यह नीति सफल नहीं हो सकती थी। इसलिए सरकार ने दो करोड़ से अधिक जमा राशियाँ जिन बैंकों में है, उन्हें राष्ट्रीयकृत करने का निश्चय किया। इसके परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ उनहत्तर उन्नीस जुलाई के दिन चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ। तब से इन बैंकों में आम जनता, पिछड़े और कमज़ोर वर्ग के लोगों की अधिकाधिक वित्तीय सहायता पर ज़ोर दिया जाने लगा। राष्ट्रीयकरण के बाद बैंकों की अधिकांश शाखाएँ ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में खोली जाने लगी। समाप्त। dictation को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। dictation को अपने दोस्तों को भी शेयर शेयर कीजिए जो stenography की तैयारी करते हैं।